नमस्कार मैं हूँ प्रग्या पिहारी न्यूस में आपका स्वागत है आज है 24 ओक्टूबर दिन मंगलवार पिहारी न्यूस की ओर से आप सभी को विज्या दश्मी की हार्दीक शुब कामनाई खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर शार्दीय नवरातरी के दसवे दिन आज मनाया जा रहा विज्या तश्मी यार्जसरा सरकाली स्कूलों से 20 लाग से अधिक बच्चों के नाम खटे मुर्ति विसर्जन हे तो बिहार सरकार के ओर से आविश्यक सुचना रितिक रौसन संग लक्षी में किये गए काम को लेकर पंकस्त रिपाठी ने किया बड़ा खुलासा रेलवे में इन तीन चीज़ों को ले जाना पड़ेगा महगा अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 वरी खबरों क्यों विस्तार थे सिमेंट कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया में इंजिनेर चार्टेड अकांटेड पदो पर भरती सिमेंट कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया लिमिटेड में इंजिनेर ओफिसर और चार्टेड अकांटेड के 35 पदो पर भरती की जारहे एक चुक मिद्वार आविदन करने के लिए करियर पोटल cciltd.in से आविदन पत्र डाउनलोड कर उसे पुन रूप से भढ़कर संबंधित दस्तावेज और फोटो को लगा कर पंजिकृत डाग की माध्यम से महाप्रबंधक सिमेंट कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया लिमिटेड पोस्ट बॉक्स नंबर्स 3061 लोधी रोड डागघर नई दिल्ली 1100 शुन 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 तीन पर 31 ऑक्टूबर समय 5 बजे से पहले भेज़ दे अमिद्वार के पास किसी मानिता प्राप्त बोर्ड विश्य विद्याल संस्था से इंजिरिनिंग की डिग्री या समकच योगिता में उत्तिर्ण होना अनिवारे है सिजरी अधिक जानकारी के लिए जारी के गधी सूशना को देख सकते हैं शार्दिय नवरात्री के दसवे दिन आज मनाया जा रहा विज्या दश्मिया दसरा शार्दिय नवरात्री के दसवे दिन यानि के आज के दिन को विज्या दश्मिया दसरा के रूप में मनाया जाता है ऐसी मानता है कि शार्दिये नवरात्र की शुरवात भगवान राम ने की थी भगवान राम ने सबसे पहले समंद्र की किनारे शार्दिये नवरात्रों की पूजा की शुरवात की राम ने लगाता नौ दिनों तक शक्ति की पूजा की थी और तब जाकर उन्होंने लंका पर जीत हासल की थी यही वज़ा है कि शार्दी ये नवरात्रों में नौ दिनों तक दुर्गा मा की पुजा के बाद दस्वे दिन देशरा मनाया जाता है मानु हो कि आज के दिन कई इस्थानों पर रावन दहन के काड़ेक्रम का भी आयोजन किया जाता है और धन की अधन पर जी जीव केके पाठक के नर्देश पर सक्षा विभाग के द्वारा मुझह परपुर समेत राज्य भर के सरकारी स्कूलों से लगातार 15 दिनों से अधिक समय तक बिना किसी सूशना के गाया ब्रहने वाले 20,87,0336 चात्राओं के खिलाब बड़ी काड़वाई करते वे उनके न चात्रों को लेकर यह नर्देश दिया गया है कि जिन विद्यार्थियों के नाम काटे गए हैं उनकी पहचान कर 2024 की सिंटर परिच्छा में शामिल नहीं किया जाए और साथ ही साथ वार्षिक माध्यमिक इंटर्मीडियर परिच्छा में भी ऐसे चात्रों को शामिल नहीं क गई है सिएम नितीश के द्वारा कहा गया है कि दुर्गा पूजा देशड़ा हर्स और उल्लास का पर्व है असत्य पर सत्य की जीत का प्रतीक है यह पर्व विजयोतसफ के रूप में पूरे राजे में धोमधाम से मनाया जाता है राजी के हर नागरिक से मेरी अपील है कि इ अवन अफसर पर सभी बिहार वासियों वदेश वासियों को हार्दिक शुपकामनाई वबधाई देता हूँ मैं अवाहन करता हूँ कि स्तिवहार को आप सी प्रेम भाईचारा और सत्भावना के साथ मनाए मुखे मंतरी कन्या विवाह योजना के तहट मिलती है इतनी राशी विहार सरकार के समाज कल्यान विवाह के द्वारा योजना अंतरगत ग्रामी तथा स्तहरी छेत्रों में गड़ी विपडिवार की कन्या को विवाह के समय 5,000 रुपे की राशी प्रदान की जाती है बताद होनी चाहिए इसके अलावा अवेदक के पास आवास प्रमान पत्र या पासपोर्ट या भूमी से संबंद प्रमान पत्र होना चाहिए और साथी विवार निबंधन पत्र भी होना अनिवार है इस योजना स्चुरी अधिक जानकारी के लिए आज ही अपने प्रखन विकास को बदलवाना चाहते हैं तो यहां ख़बर आपके लिए है बता दे कि यह काम आप कुछ इस टिप्स को फॉलो करते विए घर बैठे कर सकते हैं इसके लिए आपको सबसे पहले यू आई डी ए आई की अधिकारिक वेबसाइट स्ट्ट पीएस कोलम अब आपको वेबसाइट पर अपना नाम, लिंक, जंतिती और एड्रस को अपडेट करने का विकल्प में लेगा अब आधार ओनलाइन लोग इन के विकल्प पर क्लिक करें और बताई गए स्टिप्स के अनुसार आगे बढ़ते जाए इस तरह जब आपका अपडेट पूर आज रावन दहन के दिन गांधी मैदान में 15 मिनट तक होगी आतिश पाजी आज यानी के विज्या दश्मी के दिन बिहार की राज़ानी पटना के गांधी मैदान में 70 फीट रावन, 65 फीट कुमकरन और 60 फीट मेगनात के पुतले का दहन किया जाने वाला है से में इसको द रावन दहन आयोजन में लोगों की सुरक्षा को देखते वे स्वास्विभाग की ओर से आठ अबुलिंस, अस्थाइब मेडिकल कैंप, अगनी समन की गारी, सुरक्षात्मक दृस्टिकों से गांधी मैदान के अंदर और बाहर सहित, एक्जिट और एंट्री गेट्स पर में 10 फीट बढ़ाई गई है, नवन्युक्त सक्षकों की अब इस दिन तक होगी कांसलिंग, बिहार सरकार के सक्षा विभाग के द्वारा BPSC पास नवन्युक्त सक्षकों को कांसलिंग से राहत देते वे, उसकी तारी को 30 ओक्टूबर तक बढ़ा दिया गया है, बता दी क सही नवन्युक्त सक्षकों की कांसलिंग शुडू कर दी गई है, जिसके लिए राजधानी पटना समीत राजी के सभी जलों में सक्षकों की कांसलिंग के लिए केंदर बनाए गया है, जहां हर दन सक्षकों की कांसलिंग का काम चल रहा, ऐसे मीं नवन्युक्त सक्षकों के बड़ी संख्या में काउंसलिंग सेंटर पर पहुँचने के कारण राजी के कहीं जिलों से और विवस्था की खबड़े सामने आ रही हैं। मुर्ती के विसर्जन से पहले हटा लिया गया हो। ठोसकच्रा आधी के जलाने पर रोक लगाना या शुन्शित करना कि मुर्तियों के विसर्जन के अर्थालत घंटे के भीतर मुर्तीयों का अवसेष हटा दिया जाए और ठोसकच्रा संग्रा पर पहुँचाया जाए और पुजा समीतियों या संगटनों के द्वरा इन नियमों के किसे भी उलंगन का प्रतिवेदन बिहार राजी प्रदूशन नियंतरन परसत को देना है प्रतिक रौसन संग लक्षे में किये गया काम को लेकर पंकस्त्रिपार्थी ने किया बड़ा खुलासा बिहार के लाल और बॉलिवर्ड अभिनेता पंकस्त्रिपार्थी को आज किसी की पहचान की जरूरत नहीं है लेकिन कभी एक समय ऐसा था जब फिल्म से उनके सीन्स को डिलीट कर दिये गया थे दरस इस बात का खुलासा खुद पंकस्त्रिपार्थी के द्वारा किया गया है बताते कि पंकस्त्रिपार्थी के द्वारा दर ललन टॉप से बातचीत में अपने इस डिलीट सीन को लेकर बाते करते वे कहा गया कि सिनेमा एक जूट है हम एक स्टोडी बराते हैं और उसे स्क्रीन पर दिखाते हैं लेकिन मैं असल जिंद्गी में जूट बोलने से पच्छता हूँ अकबार में आ गया बिहार का लाल दिखेगा पर बिहार का लाल तो पिक्चर में है ही नहीं उन्होंने कहा कि उन्होंने रितिक रौसन स्टारर लक्षी में काम किया था पर उनके सीन कार दिये गए उस वक्त अख़बारों में छप चुका था कि वह फिल्म का हिस्सा है पर असल में वह फिल्म से हटा दिये गए इसी तरह एक और फिल्म फुक्ड दो के पोस्टर में उन्हें जगर नहीं मिली थी बिहार परेटन में आज हम बात करेंगे मा मुंदेश्वरी मंदर के बारे में मुंदेश्वडी मंदर बिहार के कैमूर जिले के रामगर गाउं के पमड़ा पहारी परिस्तित है जिसकी उचाही लभग 600 फीट है प्रतात्व वीदो के अनुसार यहां से प्राप्त सिलालेक 389 इस्वी के बीच का है जो इसके प्राचिंतम समय का हैसास कराता है मुंदेश्वडी भवानी के मंदर के नकासी और मुरतिया उत्तर गुपत कालीन है और यह मंदर अस्ट कुनियाकार में पुराने पत्थरों से बना हुआ है इस मंदर के पुर्वी खन में देवी मुंडेश्वरी की पत्थर से भव्यव प्राचीन मुर्ती मुख्याकर्शन का केंदर है इस मंदर के मंद्य भाग में पंच मुखी इस्तिवालिंग इस्थापित है जिसे पत्थर से यहां पंच मुखी सिर्लिंग निर्मित किया गया है उसमें शुड़िक स्थिती के साथ साथ पत्थर का रंग भी बदलता रहता है मुख्य मंदर के पश्य में पुरवा भिमुक विशाल नंदी की मुर्ती है जो आज भी अच्छुन है यहाँ पसू बली में बकरा तो चठाया जाता है परंथ उसका बध नहीं किया जाता बली की यह साथ पीक परंपड़ा पूरे भारत वर्ष में अनेत्र कहीं नहीं है इस मंदर को सबसे प्राचीन मंदरों में से एक माला जाता है यह मंदर अपनी महिमा और गडिमा के लिए विख्यात है राम नवी और शिवरातरी के त्योहार मुंडेश्वरी मंदर में विसेश आकर्शन रखते हैं और प्रतीक वर्ष बड़ी संख्या में तर्थ यात्रियों द्वारा मंदर का दोड़ा किया जाता है यह मंदर भारती पुरातत्व सरविक्षन के अधीन है बिहार विद्याले विसेश्ट सिक्षक नियमावाली 2023 पर इस दिन लग सकती है मुहड मेडिया में चल रही खबरों के निसार बिहार विद्याले विसेश्ट सिक्षक नियमावाली 2023 पर सक्षकों के सुझाओ मिलने के बाद जल्द बैठक कर गरगापूजा के बाद की ऑक्टूबर अंत तक बैठक कर फाइनल प्रस्ताव तयार कर उस पर मोहर लग सकती है बतादे कि इस बैठक के दौरान विसिश्च सिक्षक को लेकर आपती भरवी चर्चा होगी लेकिन नियोजित सक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा विभागे परिच्षा देने के अब कि जानकारी के लिए बता दे कि नियोजित सक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा पाने के लिए तीन बार विभागे परिच्षा देने का मौका दिया जाएगा ऐसे में अगर यह परिच्षा पास नहीं की जाती है तो नियोजित सक्षकों किस्ते वासमात कर दी आतंक निरोधी दस्ता यानी की ATS और Special Task Force यानी की STF में तेहनाद किया जाएगा इसको लेकर महिला पुलिस कर्मियों को विसेश रूप से प्रसक्षत करने का भी काम किया जा रहा रेलवे में इन तीन चीज़ों को ले जाना पड़े का महंगा ट्रेन में सफर करने के दौरान हम कहीं जरूरी चीज़े लेकर अपने साथ जाते हैं लेकिन तीन ऐसी चीज़े हैं जिन्ह ट्रेन पर ले जाना महंगा पर सकता है पतादे कि ट्रेन में पठाके ले जाने के लिए सकती से मना किया जाता है ऐसे में अगर आप अपने साथ पठाके लेकर जाते हैं तो आपको जेल भी हो सकती है इसके लावा आप ट्रेन में स्टोब और सिलिंडर भी लेकर नहीं जा सकते वहें इसके साथ ही आप ट्रेन में तेजाब जैसी चीजे भी अपने साथ नहीं ले जा सकते ऐसे में अगर आप बैंड किये गए वसूँ को साथ ले जाते हैं तो आपको रेलवे एक्ट की धारा 164 के तहट सजा दी जिसा सकती है साथ ही आप पर एक हजार रुपे का जिर्माना या तीन साल की सजाबी हो सकती है उतपात पुलिस ने भारी मातरा में किया शराब जब बिहार में पुन्रूप से सराब बनती है लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें सराब तसकरी से जड़े मामले सुनने को बलते रहते हैं आलाक इन पर नकेल कसने के लिए उतपात विवाग के ओर से जीतोर कोशिश की जा रही लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही ताजा मामला बिहार के सहरसा का है जहां उतपात पुलिस के द्वारा जले के विविन थाना चेतरों से कुल 13 लोगों की गिरफतारी की गई है जिसमें 5 सराब तसकर है तो वहीं 8 सराब सेवन करने वाले लोग शामिल है इस सभी तसकरों के पास से भारी मातरा में शराब बरामत किया गया है और साथी सराब से लदी एक टाटा इंडिगो कार को भी जबत किया गया है गरफतार हुए लोगों को सम्मत कारवाई के लिए नियाई खिरासत में भेज दिया गया है बता देक इस बात की जानकारी उत अधिक चक्राम किशोर सिंग के द्वारा दी गयी है। अध्यमस्तर के कुहास अच्छाय रहने का पुरवानवान है। अध्यक्ष के रूप में कारी किया था। अध्यक्ष के विकास में सक्रिय रूप से सामिल रहे हैं। दो अत्यधिक स्विक्रत तक्निकी नवचार जो विशेश रूप से भारत में परमानू उर्जा की बड़ी पैमानी पर तैनाती के लिए उप्युक्त है। नतन कुमार सनहा के नाम कई पुरुसकार और समान है। में पहला प्रतस्थित हुमी भावा विज्ञान और प्रवधिक पुरुसकार बास्विक पुरुसकार इंडिया नुकलियर ससाइटी पुरुसकार डी एई विशेश योगदान पुरुसकार आई एन ए आई प्रोफेसर एसन मत्रा मिमोरियल अबॉर्ड उन्हें मैसूर विश सब और से देश भर के विज्ञानिक आई सी टी के गुर सीखेंगे और अपने राजियों में जाकर अमल में लाएंगे उन्होंने बताए कि आई सी ए आर पोशित काफ्ट यानी करियर एडवांसमेंट फैकल्टी ट्रेनिंग कारिक्रम के अंदरगत आई सी ए आर से संबंध संस्थाएं जैसे केंद्रे क्रिशे विश्विद्याले, राज के क्रिशे विज्ञान केंद्र और भारती क्रिशी अनसंधान परिसत क्यान्य एकाईयों से विज्ञाने किसी खास विश्यों पर बहतर काड़े करने वारी संस्थाओं में प्रसक्षन के लिए आते हैं प्रस ये प्रसक्षन विश्विद्यारी के प्रसार सक्षा निदिशाले द्वार आगामी एक फरवरी से 24 फरवरी दोहजार चौबिस तक आयूजित किया जाएगा। निदिश कुमार भले तेश्वियादव को नत्रत्व स्विकार कर ले लेकिन लवकुष अतिपिछ्डों को तेश्वियादव का नत्रत्व मनजूर नहीं होगा। निदिश कुमार के बीजेपी में सामिल होनी की बात पर तेश्वियादव का बयान। बिहार की राजनितिक गर्याडों में इन दिनों चर्चा तेज हो गई है कि बिहार के मुख्यमंत्र निदिश कुमार एक बार फिर से बीजेपी में शामिल हो सकते हैं। वहीं अब इस पर बिहार के उप्मुख्यमंत्र तेश्वियादव के दोरा अपनी प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने जापान के दोरी को लेकर आज पटना से दिल्ली रवाना होने के दोरान मीडिया के दोरा सीर मितीश के बीजेपी में शामिल होने को लेकर पूछे गए सवालों का जवाब देते वे कहा कि इन सब विवादों को खत्म कीजी और जिस पात में कोई दम नहीं है उस बात पर कोई बात सुनना ही नहीं चाहता उस पर बहस का क्या मतलब कई बार यह बात कहा जा चुका है तो कहीं नहीं जा रहें तो अब इस पर कुछ भी बोलना बेकार है इसके साथ हिन्होंने अपने जापान यात्रा को लेकर कहा कि वहां राजी के परेटन को बढ़ावा देने को लेकर और बिहार में परेटन को लेकर निवेश खोजने को लेकर बात चीत की जाएगी सुबमन गिल दुनिया के सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बने बल्लेबाज बीते 22 ऑक्टूबर को धर्मशाला में भारत और नियूजलैंड के बीच खेले गया मैच में भारति ये टीम के युबा खिलारी सुबमन गिल के दौर अपने नाम एक रिकॉर्ड दर्श कर लिया गया है दरसल सुबमन गिल बने पूर्श क्रिकेट में सभी दगजों को पीछे छोड़ते वे सबसे तेज 2000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गया है आपके जानकारी के लिबता दे कि सुबमन गिल अपने नाम ये रिकॉर्ड साउथ अफरिका के दाए हाथ के बल्लेबाज हासिम अमला को पीछे छोड़ते वे किया है मालू हो कि हासिम अमला ने अपने 2000 रन 40 पारी में पूरे किये थे आपके जानकारी के लिबता दी कि भारत ने नियूजिलाइन को हडा कर पॉइंट स्टेवल पर अपना पहला अस्थान बना लिया है भारत के तिहास में आज की तारीक है कई कार्णों सदट चोथे से गुरू रामदास ने अम्रित सर शहर के अस्थापना 1570 में की शहर का नाम तलाब अम्रित सरोवर के नाम पर रखा गया मोगल शासक जहांगीर ने 1605 को आगरा में कदीश संभाली थी जेसुइट पादरी SJ थामस भारत आने वाले पहले अंग्रेश थे वह पुर्तगाली नौका से 1589 को गोवा पहुँचे कलकता और डायमंड हारबर के बीच पहली टेलिग्राफ लाइन 1851 में सुरू हुई कलकता में एस्प्लेनेड और भवानीपुर के बीच पहली मेट्रोटेन 1984 में सुरू हुई सुधा माधवन मैराथान में 1982 को दोडने वाली पहली मैला अथलीट बनी जमु कर्शमीर के एक नेता प्रेमनाथ डोगडा का जन्म 384 में हुआ भारत के प्रसद राजनतंग्यों में से एक समाजवादी नेता सांसद तत्था विचारक अशोक मेता का जन्म 1911 में हुआ सुनता सिनानी और समासरी का लक्षमी सहगल का जन्म 1914 में हुआ हैंदे फिल्मों के प्रसद अभिनेता जीवन का जन्म 1915 में हुआ सू प्रसद कार्टूनिस्ट आर के लक्षमन का जर्म 1921 में हुआ, भारत के प्रसद अंतरक्ष व्यज्यानि कृष्णा स्वामी कस्तूरी रंगन का जर्म 1940 में हुआ, हेंदे फिल्म अभिनेतरी मल्ले का सिरावत का जर्म 1922 में हुआ, सुनता सिनानी और राजनतगे रफी एह जहासकार एवं दार्शनिक धरमपाल का निधन 2006 में हुआ, भारत सरकार नेहें सन 2005 में कला के छेत्र में पद्म भूशन से सम्मानित मनाडे का निधन 2013 में हुआ, प्रसिद ठूमरी गाई का गिरिजा देवी का निधन 2017 में हुआ, वारल कर में आज हम बात करेंगे सीमा सुर और चाबल ने, अवायद रूप से एक लाख मुले की चीनी की कई बुडिया जप्त की और उन्हें दुकानदारों को बेच दिया, प्याइबी ने अपिट्वीट में आगे लिखा कि दावा फरजी है, बीस एफ इंडिया के दोरा चीनी की जप्त की गई बुडियों को इंगेजमेंट के लिए अपने कंटेंट का यूज करने का एक और तरीका मिल जाएगा, इंस्टाग्राम हेड एडम मोसरी ने अपने ब्रॉडकास्ट चैनल पर इस अपकमिंग फीचर की अनौंस्मेंट की, जिसमें कहा गया कि पोल को रेगुलर फीट पोस्ट के सासाल, र इतने समय तक खुले रहेंगे या क्या यूजर्स वोट प्राप्त करना जारी रखने के लिए अलग-अलग समय सिमाव में से चयन करने में सक्षम होंगे। सदर्श्य स्वर्गे केदार नाथ पांडे जी की प्रतम पुनितिती के अफसर पर मैं उन्हें श्रधांजली अर्पित करता हूँ। सवाल में आपने कितना सहुत्तर दिया के यहां में कॉमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है गिद्धेश्वर परवत जहां पर हाल में प्राचीन सैलचित्र पाए गये वह बिहार के किस चिले में है। ऑप्शने जमुई, ऑप्शन B और अंगाबाद, ऑप्शन C जहानाबाद, ऑप्शन D नालंदा। इसका सहुत्तर है ऑप्शने जमुई। अगला सवाल बिहार में कहां पर स्टीएफ का ट्रेनिंग सेंटर बनकर तयार हो गया है। ऑप्शने राजगीर, ऑप्शन B बोध गया, ऑप्शन C वालमे के नगर, ऑप्शन D और आही। इसका सहुत्तर है ऑप्शन B बोध गया। अगला सवाल हाली में कहां पर 480 फीट उंचा तरंगा जंडा फेराया गया है। ऑप्शन A अटारी बागा बॉर्डर, ऑप्शन B रेड किल्फ लाइन, ऑप्शन C मैक मोहन लाइन, ऑप्शन D इन में से कोई नहीं। इसका सहुत्तर है ऑप्शन अटारी बागा बॉर्डर, अगला सवाल। अगला सवाल, बिहार की राजकिये पक्षी का नाम क्या है? ऑप्शन A तोता, ऑप्शन B मोर, ऑप्शन C गोड़या, ऑप्शन D मुडगा। इसका सहुत्तर है ऑप्शन C गोड़या। बीतर दिन हमाई दुरा पूछी के सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने प्रजाब हमें हमारी comment section box में लिखकर दिया था जिन्नों नहीं हमाई दुरा पूछी के सवाल का जवाब दिया है। इसके साथ ही परते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है आपका दिर्गा पूजा कैसा बीता अपना जवाब हमें मारी comment section में लिखकर जरूर बताएं आज के लितना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ परने रहने के देखते रहें बिहारी न्यूज और साथ ही अगर आप यूजब से अगरा चानल